Hello friends, I Mukesh Goyal. I hope कि आप सारे बहुत अच्छे हैं। और फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे आपके जो UGC NET का PAPER-1 है उसमें Higher Education है, उसके बारे में कुछ एक इम्पोर्टेंट टॉपिक उठाएंगे और उसके बारे में बात करेंगे। उससे पहले मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन दे देता हूं कि UGC NET का जो PAPER-1 है, जो कंपलसरी पेपर है, उसके रजिस्ट्रेशन ओपन है। अगर आप विलिंग हैं तो रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। और पेपर 2 अगर किसी का इन्वायरमेंटल साइंस है, कोड नंबर 89, तो उसके भी रजिस्ट्रेशन ओपन है। अगर आप विलिंग हैं तो रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं, ठीक है ना फ्रेंड्स। तो चलो हम बात करते हैं Higher Education में ही। आपको पता है आपकी एक यूनिट है Higher Education सिस्टम, ठीक है ना, यूनिट लास्ट है, यूनिट 10 है। उसमें एक इम्पोर्टेंट UGC से रिलेटेड बड़ा अच्छा क्वेश्चन आता है। UGC से रिलेटेड कोई ना कोई क्वेश्चन आ ही जाता है, क्योंकि एक रेगुलेटरी बॉडी आपको पता है, तो यहाँ से क्वेश्चन आता है। तो यहाँ से हम बेसिक बात करेंगे थोड़ा सा हिस्टोरिकल में चल के, और जो UGC का एग्जिस्टेंस हुआ है तब तक बात करेंगे। तो बहुत आराम से चित्त को रिलैक्स करके शांति से सारी बातों को सुनना है, ठीक है ना। तो सबसे पहले अगर ओवरऑल बात करें तो university education, university grant commission है, जो UGC है, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन है, वो एग्जिस्टेंस में कब आई? 28 दिसंबर 1953 को। ये बात पहली आपको ध्यान रखनी है। अगर आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन ये पूछा जा सक, जाता है कि UGC यानी कि यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन एग्जिस्टेंस में कब आई, तो कब बोलोगे? 28 दिसंबर 1953 को, ठीक है। और ये बाद में क्या हुआ, पार्लियामेंट एक्ट के तहत ये कि स्टैट्यूटरी बॉडी बन गई। क्या बन गई? स्टैट्यूटरी बॉडी बन गई, यानी कि सांविधिक निकाय बन गया। और वो कब? 1956 में। ये बात ध्यान रखनी है। तो यहाँ क्या क्या बात याद रखनी है, अगर आपको कोई UGC का एग्जिस्टेंस पूछे कब हुआ, तो आप कहोगे 28 दिसंबर 1953 को। अगर ये पूछे कि यूनिवर्सिटी है जो, सॉरी, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन है जो UGC है, वो स्टैट्यूटरी बॉडी कब बनी, तो आप कहोगे 1956 में, 1956 में UGC एक्ट 1956 के तहत, ठीक है। अब यहाँ पे जो स्टैट्यूटरी शब्द आया है, सांविधिक शब्द आया है, इसका मतलब क्या है, आपको मैं थोड़ा सा बेसिक सी बात बता देता हूँ। अगर हम पॉलिटिकल साइंस की बात करते हैं वहाँ इसको थोड़ा डिटेल में पढ़ते हैं, लेकिन यहाँ एक बात कर लेते हैं स्टैट्यूटरी बॉडी क्या होती है। जैसे UGC स्टैट्यूटरी बॉडी है, AICTE स्टैट्यूटरी बॉडी है, ठीक है। तो ये स्टैट्यूटरी का मतलब क्या है, अगर हम बात करें ना तो ब्रॉडली जो जितनी भी बॉडीज हैं उनको दो भाग में बांट देते हैं। एक तो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी यानी कि संवैधानिक निक-, संवैधानिक निकाय, और एक एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी यानी कि संविधानेतर निकाय, ठीक है ना। मैं इन दो भागों को आपको डिवाइड करके दिखा देता हूँ, आराम से ध्यान से सुनना है। जितनी भी बॉडीज होती हैं, जितने भी निकाय होते हैं, हम इनको ब्रॉडली दो भागों में बांट देते हैं। एक तो होता है कॉन्स्टिट्यूशनल, कॉन्स्टिट्यूशनल यानी कि संवैधानिक, संवैधानिक निकाय, और एक होता है एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल, ठीक है, एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल यानी कि संवैधानेतर निकाय।
ठीक है। और जो एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल है या फिर उसको नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल कई बार बोल देते हैं, लेकिन वो अच्छा नहीं लगता है, एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल ज़्यादा अच्छा लगता है। और इसमें ये दो तरह की होती हैं, स्टैट्यूटरी यानी कि सांविधिक और एग्जीक्यूटिव यानी कार्यकारी निकाय। अब बात समझ गए? तो UGC और एआईसीटी स्टैट्यूटरी बॉडी है। तो कैसे क्या क्या होता है, जो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी होती है या संवैधानिक निकाय, उन बॉडीज को कहते हैं जिनका नाम संविधान में लिखा हुआ हो, ठीक है ना। उन बॉडी को क्या कहेंगे, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी या संवैधानिक निकाय, जिनका नाम कहाँ लिखा हो, संविधान के अंदर लिखा हुआ हो, चाहे जब अपना संविधान लागू हुआ तब लिखा हो या फिर बाद में अमेंडमेंट के बाद डाल दिया गया हो। अगर हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में किसी बॉडी का नाम लिखा हुआ है तो वो बॉडी है संवैधानिक या कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी। जैसे हम बात करें इलेक्शन कमीशन है, चुनाव आयोग है ना, इलेक्शन कमीशन, चुनाव आयोग एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। UPSC, union public service commission की बात करते हो, वो क्या है, एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, यानी कि इनका नाम संविधान में लिखा हुआ है और जो संविधान में लिखा हुआ है वो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, ठीक है। एक बात ये हो गई, थोड़ा इतना ही बस ये एग्जाम्पल ध्यान रख लो, ये हो गया। अगर बात करें एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल का, संविधानेतर निकाय जो है, इनका नाम कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये सांविधिक निकाय क्या होते हैं, अगर इनको पार्लियामेंट एक्ट के तहत बनाया जाए, किसके तहत, पार्लियामेंट एक्ट के तहत अगर कोई निकाय बनाया जाता है तो उसको बोलते हैं स्टैट्यूटरी, ठीक है। तो UGC है वो पार्लियामेंट एक्ट के तरह एक्ट से बना 1956, तो UGC एक क्या है, सांविधिक निकाय है 1956 में। एआईसीटी भी क्या है, एक सांविधिक निकाय है। मेरी बात समझ में आ गई? चलो ठीक है, ये होता है सांविधिक निकाय। और एग्जीक्यूटिव कौन होती है, ऐसी बॉडीज जिनका जो जो बनी है वो कैसे बनी है, वो कार्यकारी निकाय यानी कि जो कैबिनेट मिनिस्टर्स वगैरह है उनके द्वारा बनाई गई है, ठीक है ना। जो मतलब सरकार में एक तरह से बड़े जो मंत्री पद में होते हैं, कैबिनेट मिनिस्टर्स वगैरह होते हैं, उनके द्वारा जो बॉडीज बनाई जाती है उनको एग्जीक्यूटिव बॉडीज कहते हैं। जैसे अभी हम बात करें नीति आयोग, ठीक है ना, नीति आयोग एक एग्जीक्यूटिव बॉडी है क्योंकि ये जो सरकार के बड़े जो मिनिस्टर हैं, कैबिनेट मिनिस्टर हैं, उनके द्वारा बनाई गई है, ठीक है, मेरी बात समझ रहे हो। और प्लानिंग कमीशन को खत्म करके, तो प्लानिंग कमीशन भी एग्जीक्यूटिव बॉडी था और नीति आयोग जो है वो भी एग्जीक्यूटिव बॉडी है। तो ये मतलब समझ गए होंगे आप कि एग्जीक्यूटिव बॉडी क्या होती है, स्टैट्यूटरी बॉडी क्या होती है और जो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी क्या होती है। तो यहाँ से UGC के बारे में बात करें तो UGC एक स्टैट्यूटरी बॉडी है क्योंकि पार्लियामेंट्री एक्ट के तहत बनी है। बात समझ में आ गई होगी, चलो वेरी गुड, ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। और एआईसीटी भी है, लेकिन आपसे ये ध्यान रखना, कई बार ऐसा क्वेश्चन बना कि जो एनएएसी नैक है वो स्टैट्यूटरी बॉडी है या नहीं है, तो याद रखना नैक स्टैट्यूटरी बॉडी नहीं है, ये UGC के अंडर काम करती है, यानी कि फंडिंग इसको UGC करती है और यह एक ऑटोनॉमस बॉडी है, ध्यान रखना इस बात का। ये क्वेश्चन बन गया था एक बार, UGC ने पूछा कि which one is the statutory body, तो उसमें नैक भी ऑप्शन था, तो नैक नहीं होगा। क्या क्या है, UGC और एआईसीटीई स्टैट्यूटरी बॉडी है जो पार्लियामेंट्री एक्ट के तहत बनी है। अब बात तो समझ में आई गई होगी, आप बहुत समझदार हैं, ठीक है।
अब क्या है, जो UGC बनी है, स्टैट्यूटरी बॉडी बनी 1956 में, UGC एक्ट 1956 के तहत, तो वो किस लिए बनी? ये सीधा सा लाइन लिखा आता है, ये सीधी लाइनें लिखी आती है क्वेश्चन में कि UGC का पर्पज क्या था, एम क्या है, मतलब क्यों बनाएगी, ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये शब्द जो हैं इनको ध्यान रखना, किस लिए? For the coordination, determination and maintenance of standard of teaching, examination and research in university education. ये बात ध्यान रखना, इसलिए इसको बनाया गया है। किसके लिए? विश्वविद्यालय में जो शिक्षा में शिक्षण, परीक्षा और अनुसंधान के मानकों में समन्वय, निर्धारण और रख रखाव रख सके, इसलिए UGC बनाई गई है। तो ये ध्यान रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइनें हैं, डायरेक्ट आपसे पूछी जाती है। मेरी बात समझ में आ रही होगी? चलो बिल्कुल अच्छे से ध्यान से इन बातों को लिख भी लेना, बड़ी अच्छी सी बातें हैं और यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता है फ्रेंड्स, ठीक है ना। चलो आगे बात करते हैं। अगर अब हिस्टोरिकल बात करें, थोड़ा सा हिस्टोरिकल बात क्यों करें, क्योंकि इसमें आपको पता है जो Higher Education है इसमें एंशिएंट की बातें भी पूछी जाती है। इसका शुरुआत भी यहीं से होता है कि एंशिएंट इंडिया में क्या था, कैसी बातें होती थी, ठीक है। तो अगर हम उन्नीस सौ तिरपन तक जाने की कोशिश करें, क्योंकि 1953 में आपको पता है UGC का एग्जिस्टेंस हुआ है, तो कुछ मेन मेन जो घटनाएं हैं उनके बारे में हम बात करेंगे, जो बातें हुई थी। सबसे पहले क्या हुआ, जो आप प्रेजेंट का सिस्टम देख रहे हो ना Higher Education का, जो अभी प्रेजेंट का Higher Education का सिस्टम चल देख रहे हो, उसकी जो शुरुआत हुई थी लगभग वो 1823 में हुई, ठीक है ना। क्या हुआ, 1823 में जो जो माउंट स्टुअर्ट एल्फिंस्टन हैं, उन्होंने क्या कहा कि यहाँ पे जो भारत के अंदर क्या होना चाहिए, ऐसे स्कूल होना चाहिए जो इंग्लिश पढ़ाए और यूरोपियन साइंस पढ़ाए। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे एजुकेशन की बात होने लग गई थी कि ऐसा होना चाहिए। मेरी बात समझ रहे हो, 1823 में, तो ये नाम भी आप याद रख लेना, और 1823 में लगभग शुरुआत हुई थी, ये भी आप ध्यान रख लेना। मेरी बात समझ में आ रही है आपको? चलो, अब ऐसा क्यों करना चाह रहे थे ये लोग, आप ये बताइए, क्यों इंग्लिश पढ़ाने की कोशिश ये कर रहे थे? क्योंकि इनको भी एम्प्लॉय चाहिए थे, ठीक है ना। अगर बाहर से वो यूरोपियन कंट्रीज से अगर एम्प्लॉय बुलाते तो बहुत महंगे पड़ रहे थे, तो उन्होंने सोचा यहीं के लोगों को कुछ एजुकेट किया जाए और उनको फिर काम में लिया जाए, सस्ते एम्प्लॉय मिल जाएंगे। मेन मोटो ये था। मेरी बात समझ में आ रही है? चलो 1823 के की घटना याद रखो। उसके बाद 1835 में मैकाले ने पूरी इंग्लिश की वर्चस्व को स्थापित करने की कोशिश की और उन्होंने कहा पूरी जो कंट्री है उसमें through out good English scholar को तैयार करना है। मतलब इंग्लिश का जितना प्रभाव देख रहे हो, इस आदमी का बहुत बड़ा एक रोल था, ठीक है। इन्होंने कहा पूरा इंग्लिश में सब कुछ होना चाहिए, तो ये 1835 में मैकाले का रोल आया, ठीक है, 1835 का आ गया। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद धीरे धीरे जाते हुए अठारह सौ चौवन में आपने ये पढ़ा है वुड्स डिस्पैच, हमने बहुत बात की है वुड्स डिस्पैच के बारे में। आ, आपको पता है वुड डिस्पैच, वुड एक व्यक्ति हैं, चार्ल्स वुड उनका नाम है, उन्होंने एक डिस्पैच किया था एजुकेशन से लेके, जब डलहौजी थे, गवर्नर जनरल जब डलहौजी थे तब वुड डिस्पैच हुआ था, ठीक है ना। और वुड डिस्पैच में बहुत सारी एजुकेशन के बारे में बात की गई थी, प्राइमरी स्कूल से लेके यूनिवर्सिटी लेवल के बारे में बात की गई थी। ये बोला गया था कि प्राइमरी जो स्कूल हैं उसके अंदर जो वर्नाकुलर लैंग्वेज यूज होनी चाहिए, ऐसी लैंग्वेज जो एक तरह से रीजनल लैंग्वेज होती है डेली लाइफ की, वो होनी चाहिए। फिर धीरे हम जो कॉलेज लेवल पे से पहले अगर आ जाते हैं थोड़ा, यानी स्टूडेंट बड़ा हो जाता है तो वर्नाकुलर एंग्लो होनी चाहिए, यानी कि रीजनल के साथ इंग्लिश भी होनी चाहिए, और फिर क्लोज कॉलेज में आने के बाद इंग्लिश होनी चाहिए। इस तरह की बात उन्होंने की थी उस डिस्पैच में। तो इस जो वुड्स डिस्पैच है, इससे एक क्वेश्चन और आता है कि वुड डिस्पैच को या फिर Magna Carta of English education in India किसको बोला जाता है। तो याद रखना, Magna Carta of English education in India किसको बोला जाता है, वुड डिस्पैच को बोला जाता है, जो 1854 में आया। अठारह सौ चौवन में वुड डिस्पैच आया, जिसको Magna Carta of English education in India बोला जाता है। ये बात ध्यान रखना। ये मैग्ना कार्टा आप बताओ क्यों ऐसा शब्द यूज किया गया है? एक्चुअली में मैग्ना कार्टा सबसे पहले ये एक तरह से फंडामेंटल राइट्स वगैरह के बारे में बात करने वाली ये हिस्ट्री की बात है। ब्रिटिश में सबसे पहले जो आ, लोगों की स्वतंत्रता के बारे में सारी बातें की गई थी, तो मैग्ना कार्टा वहाँ से लिया हुआ शब्द है। तो आप ये बात समझ लो, यहाँ पे बस इतना ही याद आपको रखना है कि वुड्स डिस्पैच आया अठारह सौ चौवन में आया जब डलहौजी थे, और उन जो वुड डिस्पैच है उसको क्या माना जाता है, मैग्ना कार्टा माना जाता है इंग्लिश एजुकेशन का भारत के अंदर। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। मेरी बात समझ रहे हो? तो हमने 1823 की बात की, 1835 की बात कर ली और अठारह सौ चौवन की बात कर ली, ठीक है। कुछ बेसिक बेसिक बातें ही हैं, ठीक है। उसके बाद 1925 में क्या हुआ, ये क्वेश्चन UGC कई बार पूछ चुका है, प्लीज इस बात को ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट है। 1925 में इंटर यूनिवर्सिटी बोर्ड बना। क्या बना? इंटर यूनिवर्सिटी बोर्ड। ये ध्यान रखना, ये क्वेश्चन आता है। और इंटर यूनिवर्सिटी बोर्ड को बाद में क्या बोला गया? एसोसिएशन ऑफ इंडियन यूनिवर्सिटीज। ध्यान रखना, ये दोनों नाम से ही क्वेश्चन आता है। 1925 में इंडिया इंटर यूनिवर्सिटी बोर्ड बना और उसको बाद में किस नाम से जाना गया? एसोसिएशन ऑफ इंडियन यूनिवर्सिटीज़ के नाम से जाना गया। और इसका काम क्या था? 1925 में इसको बनाया गया। इसका काम था जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उनकी जो क्रियाकलाप है उनको प्रमोट करना, जो भी यूनिवर्सिटीज़ हैं उनकी एक्टिविटीज़ को प्रमोट करना। कैसे प्रमोट करना? उनकी एक दूसरे की इंफॉर्मेशन शेयर करना, और एजुकेशन के फील्ड में, कल्चर के फील्ड में, स्पोर्ट्स के फील्ड में और अदर फील्ड में कोऑपरेशन स्थापित करवाना। तो ये डायरेक्ट पूछा जाता है कि यूनिवर्सिटीज़ के बीच information sharing, cooperation in the field of education, culture और एंड दूसरे एरिया में, मतलब एक दूसरे को शेयरिंग करवाना हर चीज़ की इंफॉर्मेशन की और उनके आपस में कल्चर की। इससे क्या होगा, उसका कोऑपरेशन बढ़ेगा, तो जो एक्टिविटीज़ हैं यूनिवर्सिटीज़ की वो प्रमोट होएगी। तो आपसे डायरेक्ट पूछते हैं कि यूनिवर्सिटीज़ की एक्टिविटीज़ को प्रमोट करने के लिए बाय द इंफॉर्मेशन शेयरिंग से, by the cooperation of education culture किस चीज़ की स्थापना की गई, तो आपको बताना है 1925 में द इंटर यूनिवर्सिटी बोर्ड की स्थापना की गई, या उसको बाद में नाम दिया गया एसोसिएशन ऑफ इंडियन यूनिवर्सिटीज। ये आपको ध्यान रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। प्लीज इसको ध्यान रखना, नोट डाउन भी कर लेना, ठीक है। बहुत समझदार आप, अच्छे से सारी चीजें समझ में आ रही होगी, कोई डाउट तो नहीं है ना? चलो वेरी गुड। अब 1925 के बाद हम बात करते हैं 1944 में, 1944 में बात करते हैं, ठीक है ना। 1944 में बात करते हैं। 1944 में क्या हुआ, central advisory board of education आया, ठीक है ना, और उसकी रिपोर्ट को सार्जेंट रिपोर्ट भी बोला गया। ये ध्यान रखना, ये शब्दों को ही ध्यान रखना। 1944 में central advisory board of education की रिपोर्ट थी और उसको सार्जेंट रिपोर्ट भी बोला गया, और उन्होंने रिकमेंडेशन करा किसका, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमेटी का। ध्यान रखना, UGC जो आज वाली है वो यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन है, कमेटी नहीं है। तो 1944 में जो सार्जेंट रिपोर्ट आई थी उसने किसका रिकमेंडेशन करा, उन्होंने यूनिवर्सिटी ग्रांट कमेटी, याद रखना ये कमीशन नहीं है, ये कमेटी है। तो आपसे ये भी UGC क्वेश्चन पूछ सकती है कि जो यूनिवर्सिटी ग्रांट कमेटी है इसकी रिकमेंडेशन किसने की थी, तो आप कहोगे सार्जेंट रिपोर्ट ने या फिर central advisory board of education ने 1944 में इसकी रिकमेंडेशन की थी, किसकी, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमेटी की, ठीक है ना। और वो बन गई बाद में 1945 में। तो आपसे ये पूछे कि यूनिवर्सिटी ग्रांट कमेटी कब बनी थी, तो 1945 में बनी थी, आप सीधा सा बताओगे। अगर आपसे ये पूछे कि यूनिवर्सिटी ग्रांट कमेटी की रिकमेंडेशन किसने की थी, तो सार्जेंट रिपोर्ट ने या फिर central advisory board of education की रिपोर्ट ने। ये पूछे कि कब की थी, तो 1944 में की थी। तो ये आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो अभी हम यूनिवर्सिटी ग्रांट कमेटी तक पढ़े हैं, आ गए हैं, अभी यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन तक जाना है, मेरी बात समझ रहे हो, UGC तक जाना है जिसको आज हम पढ़ रहे हैं, यानी कि 1953 तक जाना है, अभी 1944 तक हम आ चुके हैं, ठीक है। चलो वेरी गुड, आगे बात करते हैं फ्रेंड्स, ठीक है, बिल्कुल शांति से सुनना है। अब आ जाते हैं 1948 में, भारत स्वतंत्र हो गया 1947 में। उसके बाद 1948 में आफ्टर एकदम स्वतंत्रता के बाद यूनिवर्सिटी एजुकेशन कमीशन आया। क्या आया? यूनिवर्सिटी एजुकेशन कमीशन। ध्यान रखना यहाँ पे यूनिवर्सिटी एजुकेशन कमीशन आया, और आपको पता है इसकी अध्यक्षता किसने की थी, डॉक्टर एस राधाकृष्णन ने की थी, ये तो आप जानते ही हैं बहुत अच्छी तरह से, ठीक है ना। तो 1948 में क्या बन गया, यूनिवर्सिटी एजुकेशन कमीशन बना, और जिसकी चेयर, किसकी चेयरमैनशिप में, डॉक्टर राधाकृष्णन की चेयरमैनशिप में। और उन्होंने क्या कहा, उन्होंने ये क्या कहा कि जो यूनिवर्सिटी ग्रांट कमेटी है ना, जो बात थी जो हमने पीछे पढ़ी थी यूनिवर्सिटी ग्रांट कमेटी जो 1945 में बनी थी, अभी पढ़ा था ना अपने सार्जेंट रिपोर्ट 1944 की रिकमेंडेशन पे। तो जो ये 1948 में राधाकृष्णन की जो आयोग था, उन्होंने क्या बोला, इन्होंने रिकमेंड किया कि जो यूनिवर्सिटी ग्रांट कमेटी है ना, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमेटी जो 1945 में बनी थी, जो फॉर्म हुई थी, उसको रिकॉन्स्टिट्यूट किया जाना चाहिए, और जो यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन है ठीक है ना, United Kingdom, United, United Kingdom का यूनाइट, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन है, उसकी तर्ज पे, उस मॉडल पे, ठीक है ना, यानी कि उसका फुल टाइम चेयरपर्सन होना चाहिए और अदर मेंबर्स होना चाहिए जो बहुत ही शिक्षा के क्षेत्र में बहुत ही रेपुटेटेड हो, उन लोगों को इसमें शामिल किया जाना चाहिए, ठीक है। तो ये सिफारिश किसने की? राधा कृष्णन आयोग ने की या फिर यूनिवर्सिटी एजुकेशन कमीशन ने की जो 1948 में आया। मेरी बात आप समझ गए, ठीक है ना। तो आपसे ये भी पूछ सकते हैं कि UGC की रिकमेंडेशन किसने की? UGC की, और UGC यहाँ यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन है, ध्यान रखना। अब ये कमीशन है, तो यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन की रिकमेंडेशन किसने की? जो राधा कृष्णन आयोग था 1948 में, या फिर यूनिवर्सिटी एजुकेशन कमीशन था, उसने रिकमेंड किया। और उसने क्या कहा, जो यूनिवर्सिटी ग्रांट कमेटी है जो बनी थी 1945 में, 1944 की रिकमेंडेशन के आधार पे, उस रिपोर्ट के आधार पे उसको हमें रिकॉन्स्टिट्यूट किया जाना चाहिए और उसके आधार पे जो यूनाइटेड किंगडम के अंदर यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन है उसकी तरह हमें बनाना चाहिए और उसमें फुल एक टाइम चेयरपर्सन होना चाहिए और अदर मेंबर भी अपॉइंट करना चाहिए, ठीक है ना, जो बहुत ही शिक्षा के क्षेत्र में बहुत ही रेपुटेटेड है, ठीक है। ये बात आपको समझ में आ गई, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। अरे बात समझ में आ गई होगी, चलो वेरी गुड, बहुत समझदार है आप। आगे बात करते हैं, अगर आगे बात करें तो अब सीधा हम 48 के बाद सीधा चलते हैं तिरपन में, और 28 दिसंबर 1953 को यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन UGC का इनॉग्रेशन कर दिया। और किसने इनॉग्रेशन करा? श्री मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने किया, ठीक है। जब वो मिनिस्टर थे education, natural resource and scientific research के, तो उन्होंने इसका इनॉग्रेशन करा 28 दिसंबर 1953 में, 1953 में। बात समझ में आ गई। और आपको पता है 1956 में ये स्टैट्यूटरी बॉडी बन गई। अब थोड़ा सा बातें समझ में आ गई, चलो वेरी गुड। तो आपको अगर बात करें तो हम उन्नीस सौ तिरपन छप्पन तक जाने के लिए कहाँ से चले थे? 1823 तक चल से चले, उसके बाद 1835 में आए आप, ठीक है, उसके बाद 1854 में आए, उसके बाद हम 1925 में आए, ठीक है, उसके बाद हम 1944 में आए, उसके बाद 1948 में आए और उसके बाद हमने 1953 की बात कर ली। तो ये थोड़ा सा माइंड में सेट बैठ गया होगा कि कहाँ कहाँ से हमें चलना है, किस तरह से हमें चीज़ों को पढ़ना है। यहाँ से UGC आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है और पूछे ना पूछे आपके कंसेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर होना चाहिए, जिससे हम इंटरकनेक्टिविटी बना चुके बना सकें क्वेश्चंस के बीच और किसी भी तरह का कोई डाउट नहीं रहे। मेरी बात आप समझ रहे हो ना? तो आप अपने मन को, चित्त को हमेशा रिलैक्स रखें, खुश रहें, शांति से पढ़ाई करने की कोशिश करें, बहुत अच्छा होगा फ्रेंड्स। मेरी बात आप समझ रहे हो ना? किसी भी तरह का हेजिटेशन मन में नहीं होना चाहिए। आप इस बात को अच्छे से ध्यान में रखो। बहुत सी नेगेटिविटी आएंगी आपके आसपास, बहुत सारा प्रेशर होएगा एग्जाम्स के टाइम में, स्पेशली बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है दिमाग पे, तो आप इस तरह का प्रेशर ना लें, अपने आप को मेंटेन रखें। बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो आपको डिस्टर्ब करने की कोशिश करती है, आपको डिस्टर्ब नहीं होना है। मेरी बात समझ रहे हो? आपको ये सोचना है कि मुझे क्या करना है, कौन क्या कह रहा है, इस बात पे ज़्यादा आप ध्यान ना दें। आप अपना काम करें और आप अपने आप से हमेशा ईमानदार रहें, बाकी सब हो जाएगा, ठीक है। अपने चित्त को रिलैक्स रखें, शांति से पढ़ाई करते रहें। All the very best, thank you, thanks a lot friends.